लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए घर में ही शोशन का सामना कर रही एक लड़की ने सीक्रेट कैमरा लगा कर पिता के खिलाफ सबूत जमा कर लिए इसके बाद 14 साल की लड़की ने पुलिस को वीडियो सौप दिया पुलिस ने 47 साल के डेमन बेकनेल के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है लड़की का कहना है कि कई सालों से पिता उसके साथ शारीरिक दुर्वेवहार कर रहे थे लड़की के रेकॉर्ड किये गए वीडियो में दिखाई पड़ता है कि पिता उसे पीटने की धमकी दे रहे हैं और कह रहे हैं कि वे कुत्तों को मौत के घाट उतार देंगे ये मामला अमेरिका के फ्लोरिरा का है पुलिस ने कहा है कि वीडियो में आरोपी शक्स चाकू लेकर कुत्ते का गला काटने की बात कह रहा है लड़की कुत्ते को बचाने की कोशिश करती है तो पिता उस पर भी अटाइक करता है हाला कि पिता को गिरफतार किये जाने के बाद कोट से जमानत मिल गई कोट में 4 फरवरी को इस मामले के सुनवाई की जाएगी अलग रह रही लड़की की माँ ने कहा कि बेटी कई सालों से शोशन का सामना कर रही है लेकिन शिकायत करने पर अधिकारियों को उस पर भरोसा नहीं हो रहा था इसलिए उसने वीडियो बनाने का फैसला किया